क्यों सड़क की लागत से कई गुना ज़्यादा वसूला जाता है टोल टैक्स? नमस्कार, मेरा नाम नेहा है, स्वागत है आज के इस वीडियो में। क्या आपने कभी सोचा है कि जो सड़कें सरकार द्वारा बनाई जाती हैं उसका टोल टैक्स लागत से ज़्यादा क्यों वसूला जाता है? आम जनता को भारी भरकम टोल टैक्स देना पड़ता है। इस बात के खुलासे के लिए केंद्रीय सड़क एवं परिवहन मंत्री नितिन गडकरी ने ज्यादा टोल टैक्स वसूले जाने पर खुलकर बातचीत की। उन्होंने इसके पीछे की वजह बताई, साथ में ये भी बताया कि सड़क निर्माण की लागत से ज्यादा टोल टैक्स क्यों वसूला जाता है। असल में नितिन गडकरी ने उदाहरण देते हुए समझाया कि सड़क परियोजनाओं को ऋण लेकर पूरा किया जाता है, इस काम में खर्च बढ़ जाता है। केंद्रीय सड़क मंत्री गडकरी ने समझाया कि इस टोल टैक्स को ऐसे ही नहीं रातों रात में वसूला जाता है, सरकार को और भी कई खर्च उठाने पड़ते हैं। टोल टैक्स वसूलने से पहले नितिन गडकरी ने उदाहरण के तौर पर लोन से नहीं बल्कि नगद में घर और कार खरीदने की बात कही। उन्होंने ब्याज भुगतान के प्रभाव को लेकर यह बताया कि अगर आप नगद में घर या फिर कार खरीदते हैं तो उसकी कीमत दो दशमलव पाँच लाख रुपए होगी। वहीं अगर आप 10 साल के लिए इसे लोन पर लेते हैं तो इसकी कीमत 5.5 से 6 लाख रुपए तक हो जाती है। हाल ही में आरटीआई की तरफ से एक खुलासा हुआ है कि राजस्थान में दिल्ली और जयपुर हाईवे पर लगभग 8000 करोड़ रुपए टोल टैक्स वसूले गए हैं। ये टोल टैक्स मनोहरपुर toll plaza से वसूले गए हैं। जबकि आपको बता दें कि इस हाईवे के निर्माण की लागत तकरीबन 1900 करोड़ रुपए थी। इस पर केंद्रीय सड़क मंत्री ने कहा कि तत्काल DelhiJaipurHighway को बहुत सी बाधाओं का सामना करना पड़ रहा है। यूपीए सरकार द्वारा वर्ष 2009 में इस परियोजना को शुरू करने के लिए 9 बैंक शामिल थे। साथ ही में इस परियोजना में बहुत सी कसौटियों का सामना करना पड़ा था। इस परियोजनाओं को ठेकेदारों ने बीच में ही छोड़ दिया था, जिसका ये नतीजा निकला कि बैंकों के साथ कानूनी झगड़े होने शुरू हो गए। कुछ नए ठेकेदारों को नियुक्ति मिली परियोजना कार्य में, मगर बाद में सरकार ने उन्हें खुद हटा दिया, जिससे परियोजना काम मुश्किल के साथ और ठप हो गया। इतना ही नहीं, राजमार्ग के दोनों तरफ अतिक्रमण की वजह से छह लेन तक इसे विस्तारित किया गया। इसमें भी कई समस्याएं प्रबल हुई। नितिन गडकरी ने कहा कि इन अतिक्रमणों को दूर करने के लिए मुसलसल प्रयास किए गए, मगर इस बार की हुई भारी बरसात ने और मुश्किलें जो हैं बढ़ा दी हैं।